चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटस्ट अप्टेट्स के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें हलो फ्रेंड्स वेलकम टू फूट फ्लेवर आज हमें इसा ब्रेकफास्ट बनाएंगे जो दो मिनिट में बनकर रैडी हो जाता है और यह बहुत ही टेस्टी होता है फ्रेंड्स आप इसे जरूर ट्राइ कीजिए यह बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है तो चलिए शुरू करते हैं जिसा कि इस रेसिपी का नाम है दही वाली ब्रेड तो इसमें हमें चाहिए दही और ब्रेड यह आपर किसी मेसरमेंट की जोरत नहीं है आप बस ब्रेड के अकोर्डिंग दही ले ले मैंने आपर 8 प्रेट ली हैं और लगपक 300 ग्राम दही लिया है और अब हम दही में डालेंगे एक छोटी चमल नमक, एक चोथाई हल्दी, एक चोथाई मिर्च पाउडर और थोड़ा सा दर्या डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे अब दही में एक प्रेट को डिप करेंगे तवा जो है आपको नॉन स्टिक नहीं लेना है क्योंकि इस पे जो हम पैल डालेंगे वैस तरह से स्प्रेट हो जाएगा इसलिए हमें नॉर्मल डेल यूज वाला तवा लेना है अब एक तवा लेंगे इसको हाई फ्लेम पर गरम करेंगे और गेस का फ्लेम मीडियम कर देंगे अब तवे पर एक चमच ओल डालेंगे और एक छोटी चमच राई डालेंगे और राई स्प्लेटर होने लगे तब इस पर ब्रैड रखेंगे और आदे मिट बाद इसे पल्टाएंगे इधर से भी सेकेंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे दही में ब्रेड डालने से ब्रेड सॉफ्ट हो जाती है इसलिए इसे जल्दी दवे पर डालें और पकाएं यह आपको खाने में बहुती स्वादिस्ट लगेगी तो हेना बड़ी मज़ेदार और जल्दी बनने वाली रेसिपी आप इसे जरूर ट्राए कीजिए और पसंद आये तो लाइक को शेर करना ना भूले अपको शेर को शेर को शेर बनने लालें है यह आपको शेर जापको शेर को शेर को से जर सकते हैं